Hello friends, welcome to online study kingdom. दोस्तों, उत्तर प्रदेश तथ्यसार को हम लोग घटना चक्र बुक से नई जो अपडेटेड है 10 अगस्त 2023 तक हम लोग कवर कर रहे हैं। अभी तक दो लेक्चर कंप्लीट किए जा चुके हैं और लेक्चर वन में आपने उत्तर प्रदेश एक दृष्टि में कवर किया, दूसरे लेक्चर में उत्तर प्रदेश में बहुआयामी निर्धनता की स्थिति आपने देखी और आज की इस वीडियो में उत्तर प्रदेश का अद्यतन तथ्यसार हम लोग कवर करेंगे। तो प्रीवियस लेक्चर यदि आपने नहीं कवर किया तो हम लोग यहाँ तक कवर कर चुके थे, आप लोग जाइए Playlist का लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर के जरूर कवर करें। लेक्चर दो हो चुका है और आज की इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर्स देखेंगे जो कि 10 अगस्त 2023 तक अपडेटेड है। पहला प्रश्न है कि 6 अगस्त 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत प्रथम चरण में देश भर के 508 रेलवे स्टेशनों के कायाकल्प की परियोजना का शिलान्यास किया गया है। इस चरण में शामिल उत्तर प्रदेश के रेलवे स्टेशन कितने होंगे? तो उत्तर प्रदेश के 55 रेलवे स्टेशन इसमें शामिल होंगे। कितने दोस्त? 55। एक अगस्त 2023 को उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा बुंदेलखंड औद्योगिक विकास प्राधिकरण बीडा के गठन एवं विकास हेतु स्वीकृति जो प्रदान की गई है, इसके लिए जो है पाँच हज़ार करोड़ रुपए का ऋण जो है आवंटन किया गया है। बुंदेलखंड एक्सप्रेस यानी जो बुंदेलखंड औद्योगिक विकास प्राधिकरण है बीडा, बीडा की बात की गई है, कितना? पाँच हज़ार करोड़ रुपए आवंटन। उत्तर प्रदेश सौर ऊर्जा नीति 2022 के तहत अयोध्या शहर को मॉडल सोलर सिटी के रूप में, मॉडल सोलर सिटी के रूप में विकसित करने हेतु तो स्थापित की जाएगी। तो यह सरयू नदी के निकट, तो अयोध्या में नदी कौन सी है? सरयू नदी। तो सरयू नदी के निकट जो है 40 मेगावाट की सौर विद्युत परियोजना स्थापित करने की बात की गई है। तो यदि पूछा जाता है कि हाल ही में किस उत्तर प्रदेश की किस शहर को मॉडल सोलर सिटी के रूप में विकसित करने की बात की गई है, तो वह अयोध्या शहर है। यहाँ पर जो है इस शहर में सरयू नदी के किनारे जो है 40 मेगावाट की सौर विद्युत परियोजना स्थापित की जाएगी। सितंबर 2023 में देश में पहली मोटो जीपी वर्ल्ड चैंपियनशिप रेस का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो यह Buddh international circuit greater Noida में। एक अगस्त 2023 को उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा अनुमोदित विधेयक के अनुसार उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग में कितने सदस्य होंगे? तो यहाँ पर एक अध्यक्ष होंगे और 12 सदस्य होंगे। तो 1 अगस्त 2023 को उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल के द्वारा अनुमोदित विधेयक कौन सा है? उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग। तो इसमें एक अध्यक्ष होंगे और 12 सदस्य होंगे। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों का कार्यकाल कितना होगा? तो अध्यक्ष का कार्यकाल जो है वो और सदस्यों का जो कार्यकाल है वह अधिकतम तीन वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो पहले हो। प्रस्तावित उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग का मुख्यालय कहाँ पर होगा? तो यह प्रयागराज में होगा। अब उत्तर प्रदेश में शिक्षा विभाग, माध्यमिक शिक्षा विभाग, बेसिक शिक्षा विभाग, अल्पसंख्यक कल्याण एवं वक्फ विभाग तथा श्रम विभाग के शिक्षकों द्वारा यानी शिक्षकों के चयन हेतु एकमात्र संस्था होगी, दैट इज़ जो नई है आपकी उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग, जहां पर एक अध्यक्ष और बारह सदस्य होंगे। और इनका कार्यकाल कितना होगा? तीन साल या पैंसठ वर्ष जो अधिक हो, यानी जो पहले आप कंप्लीट कर लें। अब कोई चौंसठ साल में बन रहा अध्यक्ष तो एक ही साल के लिए होगा, कोई बासठ साल में बन रहा है तो तीन साल तो कंप्लीट कर ही लेगा अधिकतम। ट्रिपल पी मोड पर centre for advance molecular diagnostic and research for cancer स्थापित जो किया जाएगा ये कहाँ पर? तो यह लखनऊ में स्थापित होगा। नाम क्या? Kalyan Singh super speciality cancer institute, Kalyan Singh के नाम पर होगा। जुलाई 2023 में नीति आयोग के द्वारा जारी निर्यात तैयारी सूचकांक that is export preparedness index 2022 में देश के स्थलरुद्ध राज्यों में उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा है? तो स्थलरुद्ध राज्यों में उत्तर प्रदेश एक स्थलरुद्ध जो है क्या है? राज्य है। तो स्थलरुद्ध राज्यों में उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा है? तीसरा है। पहले नंबर पर है हरियाणा, दूसरे पर तेलंगाना है। और उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा है? तीसरा। तो हरियाणा, तेलंगाना और यूपी क्रमशः पहले, दूसरे और तीसरे नंबर पर है। तो निर्यात तैयारी सूचकांक में उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा है? तीसरा स्थान है। निर्यात तैयारी सूचकांक जारी कौन करता है? नीति आयोग जारी करता है। वहीं पर निर्यात तैयारी सूचकांक 2022 में देश के सभी 36 राज्यों अथवा केंद्र शासित राज्य क्षेत्रों में उत्तर प्रदेश का समग्रतः जो स्थान है। तो स्थलरुद्ध स्थलरुद्ध राज्यों में हरियाणा नंबर वन, दूसरे पर जो है वो तेलंगाना है, तीसरे पर यूपी है। वहीं पर पूरे भारत में देखेंगे जहां पर आपकी 28 राज्य 8 केंद्र शासित प्रदेश, टोटल 36 है। इन छत्तीसों में स्कोर जो है उत्तर प्रदेश की जो रैंक है वो सातवीं रैंक है, तो सेवन्थ पोजीशन पर है और स्थलरुद्ध में तीसरे पर है।
उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा गोवंश संवर्धन एवं डेयरी विकास का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो ये अंतर्राष्ट्रीय कबड्डी खिलाड़ी हैं, नाम है इनका राहुल चौधरी। तो राहुल चौधरी को गोवंश संवर्धन एवं डेयरी विकास का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। उत्तर प्रदेश में विशेष संचारी रोग नियंत्रण अभियान, विशेष संचारी रोग नियंत्रण अभियान का संचालन जो किया गया वह एक से इकतीस जुलाई 2023 के मध्य, यानी पूरा जुलाई मंथ। तो विशेष संचारी रोग नियंत्रण अभियान जो संचालित किया गया एक जुलाई से लेकर के थर्टी फर्स्ट जुलाई 2023 के मध्य संचालित किया गया। भारत का पहला वैदिक थीम वाला पार्क जो बनाया गया है, भारत का पहला वैदिक थीम वाला पार्क कौन सा है? तो यह नोएडा के सेक्टर अठहत्तर में बनाया गया है, भारत का पहला थीम वाला पार्क वैदिक। कहाँ दोस्त? ग्रेटर यानी नोएडा के सेक्टर अठहत्तर में, नोएडा के सेक्टर अठहत्तर में है भारत का पहला वैदिक थीम वाला पार्क। अगला प्रश्न है कि सात जुलाई 2023 को प्रधानमंत्री ने उत्तर प्रदेश में बारह हजार एक सौ करोड़ रुपए से अधिक की विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया है। ये कहाँ पर? वाराणसी में किया है। सात जुलाई 2023 को प्रधानमंत्री ने गोरखपुर रेलवे स्टेशन से दो वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है। रवाना की गई ट्रेनों का नाम क्या है? तो गोरखपुर रेलवे स्टेशन से दो वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों को हरी झंडी प्रधानमंत्री ने जो दिखाई है, इनकी ना, इनका जो नाम है वह गोरखपुर लखनऊ वंदे भारत एक्सप्रेस। गोरखपुर से लखनऊ जाएगी तो गोरखपुर लखनऊ वंदे भारत एक्सप्रेस और जोधपुर अहमदाबाद साबरमती वंदे भारत एक्सप्रेस। तो दो हैं जो कि गोरखपुर रेलवे स्टेशन से मोदी के द्वारा जो है ये भारत एक्सप्रेस जो है वंदे भारत एक्सप्रेस है, दो ट्रेनें हैं, नाम इनका है, इनको हरी झंडी दिखाई गई है सात जुलाई 2023 को। पाँच जुलाई 2023 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ जिले में भिक्षावृत्ति से मुक्ति हुए बच्चों को भिक्षावृत्ति से मुक्त हुए बच्चों को योजना के तहत स्वीकृति पत्र एवं शैक्षणिक सामग्री के साथ स्कूल किट प्रदान की है। यह है उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना सामान्य एवं इस्माइल परियोजना के अंतर्गत। तो उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना सामान्य एवं इस्माइल परियोजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पाँच जुलाई 2023 को लखनऊ जिला में भिक्षावृत्ति से मुक्त हुए बच्चों को योजना के स्वीकृति पत्र दिया और शैक्षणिक सामग्री के साथ उनको जो है स्कूल किट भी प्रदान की।
चार जुलाई 2023 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बेसिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश एवं संपर्क फाउंडेशन की पहल संपर्क स्मार्ट शाला स्मार्ट ब्लॉक कार्यक्रम में शामिल हुए। तो यह कहाँ पर? गोरखपुर में। प्रतियोगी परीक्षाओं के अभ्यर्थियों को निःशुल्क कोचिंग प्रदान करने हेतु राज्य सरकार द्वारा संचालित योजना का नाम है मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना। उनतीस से तीस जून 2023 के मध्य उत्तर प्रदेश राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेशों में श्रम एवं रोजगार सचिवों की दो दिवसीय बैठक का आयोजन कहाँ पर किया गया है? आगरा में किया गया। तो श्रम एवं रोजगार सचिवों की दो दिवसीय बैठक का आयोजन उत्तर प्रदेश में कहाँ पर किया गया है? आगरा में किया गया है। 26 जून 2023 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एकीकृत पैक हाउस से खाड़ी देशों को निर्यात किए जाने वाले लंगड़ा आम, कौन सा आम? लंगड़ा आम और हरी सब्जियों के कंटेनर्स को फ्लैग ऑफ किया है। तो कहाँ पर किया? वाराणसी में किया है। 25 जून 2023 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एडवर्ब टेक्नोलॉजीज के रोबोटिक निर्माण संयंत्र बोटवर्स, तो बोटवर्स का लोकार्पण कहाँ पर किया गया है? ग्रेटर नोएडा गौतम बुद्ध नगर में। 25 जून 2023 को गौतम बुद्ध नगर जिले में रामनाथ गोयनका मार्ग का उद्घाटन किसने किया है? तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने। उत्तर प्रदेश में रीजनल फिल्म सिटी कहाँ पर खोली जाएगी? तो उत्तर प्रदेश में रीजनल फिल्म सिटी गोरखपुर में खोली जाएगी। यूपी बोर्ड के सिलेबस में शामिल की जाएगी तो वीर सावरकर की जीवनी को शामिल किया जाएगा। मिस उत्तर प्रदेश 2023, तो मिस उत्तर प्रदेश 2023 का खिताब किसने जीता है? तो यह लखनऊ की है, नाम है इनका मुस्कान गुप्ता। तो उत्तर प्रदेश के लखनऊ की है मुस्कान गुप्ता, इन्होंने मिस उत्तर प्रदेश 2023 का खिताब जीता है। उत्तर प्रदेश में विश्व का पहला एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण केंद्र, उत्तर प्रदेश में विश्व का पहला, विश्व का पहला एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण केंद्र कहाँ पर बनाया गया है? तो यह महाराजगंज जिले में। उत्तर प्रदेश में बंदरों के लिए समर्पित वानर वन कहाँ पर बनाए जाएंगे? तो यह लखनऊ में बनाए जाएंगे। उत्तर प्रदेश में प्लास्टिक पार्क, प्लास्टिक पार्क कहाँ बनाया जाएगा? तो यमुना एक्सप्रेस वे पर बनाया जाएगा। 21 जून 2023 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने नौवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर, तो हर साल आप जानते हो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाया जाता है, तो इस अवसर पर आयोजित सामूहिक योगाभ्यास कार्यक्रम जो शामिल हुए थे वह गोरखपुर में शामिल हुए थे योगी आदित्यनाथ ने। बढ़ते हैं अगले पेज की ओर।
वृक्षारोपण महाअभियान 2023 के अंतर्गत पौधे लगाए जाने का लक्ष्य जो रखा गया है वह कितना है? तो 35 करोड़ का है। वृक्षारोपण महाअभियान के तहत कितना? 35 करोड़ पौधा लगाए जाने का लक्ष्य रखा गया है। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रदेश के कुल हरित क्षेत्र को वर्तमान के 9.23% से बढ़ाकर 15% तक करने का लक्ष्य कब तक रखा गया है? तो वर्ष 2026-27 तक। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश की जेलों कारागारों का जो है नाम बदलकर रखने का जो निर्देश दिया है, तो अब जेलों का जो नाम होगा वह नाम हो जाएगा क्या? सुधार गृह। सुधार गृह नाम होगा। तो जेलों कारागारों का नाम क्या हो जाएगा? तो जेलों कारागारों का नाम होगा सुधार गृह। उत्तर प्रदेश में एल्डर लाइन चौदह पाँच छः सात, तो elder line one four five six seven, one four five six seven सेवा शुरू जो की गई है यह किसके लिए है? तो एल्डर, एल्डर लाइन है, एल्डर तो बेघर बुजुर्गों को आश्रय देने हेतु है। वन फोर फाइव सिक्स सेवन, तो चार पाँच छः सात और एक, तो एक चार पाँच छः सात, वन फोर फाइव सिक्स सेवन सेवा जो शुरू की गई किसके लिए है? तो एल्डर लाइन है, यानी बेघर बुजुर्गों को आश्रय देने हेतु है। उन्नत पर्वतारोहण पाठ्यक्रम को पूरा करने वाली भारत की पहली महिला एनसीसी कैडेट कौन बनी है? तो यह लखनऊ की है शालिनी सिंह। और लखनऊ की एक और रही कौन? मुस्कान। तो मुस्कान कौन रही? मिस उत्तर प्रदेश। मई 2023 में तेरहवीं हॉकी इंडिया सब जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2023 का खिताब फाइनल में हॉकी एसोसिएशन ऑफ ओडिशा को पराजित करके किसने जीता है? तो यह उत्तर प्रदेश हॉकी ने जीता है। 30 मई से 1 जून 2023 के मध्य भारतीय वस्त्र निर्माता संघ द्वारा नॉर्थ इंडिया गारमेंट फेयर 2023 कहां पर आयोजित किया गया? तो यह India expo mart greater Noida में। तो भारतीय वस्त्र निर्माता संघ द्वारा नॉर्थ इंडिया गारमेंट फेयर 2023 कहां पर? ग्रेटर नोएडा में है, इंडिया एक्सपो मार्ट में। International perfume park, perfume, perfume से क्या हो जाएगा? कन्नौज, इत्र के लिए कन्नौज। तो इंटरनेशनल परफ्यूम पार्क कहाँ पर बनाया जा रहा है? कन्नौज में। Pharmaceutical research and innovation institute स्थापित कहाँ पर किया जाएगा? लखनऊ में स्थापित किया जाएगा pharmaceutical research and innovation institute. मई 2023 में शहरी विकास के लिए गठित केंद्र सरकार की हाई लेवल कमेटी ने सात डेवलपमेंट रीजन बनाए जाने की सिफारिश की है, तो यह उत्तर प्रदेश सरकार से सिफारिश की है। कोयले को मीथेन में बदलने पर जो काम करेगा वह बनारस हिंदू विश्वविद्यालय करेगा। कोयले को मीथेन में बदलने का काम बीएचयू।
उत्तर प्रदेश में पहले महिला विश्वविद्यालय, उत्तर प्रदेश में पहला महिला विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ पर की जाएगी? गोरखपुर में की जाएगी। उत्तर प्रदेश में वाटर टैक्सी की सेवा की शुरुआत, वाटर टैक्सी सेवा की शुरुआत उत्तर प्रदेश में कहाँ पर की गई है? तो वाराणसी में। उत्तर प्रदेश तो वाराणसी में जो है ये वाटर टैक्सी सेवा की शुरुआत की गई, कहाँ? वाराणसी में। मई 2023 में लखनऊ के कुकरैल वन क्षेत्र में सिंगापुर की तर्ज पर देश की पहली नाइट सफारी और नए चिड़ियाघर की स्थापना हेतु अनुमति जो पत्र जारी किया गया है वह केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण द्वारा। एक मई 2023 तक एक स्टेशन एक उत्पाद, एक स्टेशन एक उत्पाद योजना के तहत देश के 21 राज्यों और तीन केंद्र शासित प्रदेशों में सात सौ पचासी ओ एस ओ पी केंद्रों के साथ सात सौ अट्ठाईस स्टेशनों को शामिल किया गया है। इस योजना के तहत उत्तर प्रदेश के शामिल ओ एस ओ पी केंद्र वाले स्टेशनों की संख्या कितनी है? तिहत्तर है, जिसमें कि पश्चिम बंगाल की अट्ठानबे है, तमिलनाडु की पंचानबे के बाद उत्तर प्रदेश का स्थान तीसरा है। तो वन स्टेशन वन उत्पाद के तहत जो शामिल उत्तर प्रदेश के स्टेशनों की संख्या है, उत्तर प्रदेश इस मामले में तीसरे नंबर पर है। कितने स्टेशनों की तिहत्तर। इस मामले में पश्चिम बंगाल नंबर वन, दूसरे पर तमिलनाडु, तीसरे नंबर पर अपना प्यारा उत्तर प्रदेश है। 24 मई से 10 जून 2023 के मध्य उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत समस्त पात्र कृषकों को लाभ दिलाने हेतु संचालित जो किया जाएगा वह बृहद संतृप्तिकरण अभियान होगा। तो बृहद संतृप्तिकरण अभियान किसके लिए है? तो उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना जो चल रही है, इन पात्र किसानों को लाभ दिलाने हेतु संचालित किया गया है अभियान बृहद संतृप्तिकरण अभियान। कब से कब तक रहा है? तो 24 मई से 10 जून 2023 तक। अप्रैल 2023 में राज्य लोक सेवा आयोग, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्षों का चौबीसवां राष्ट्रीय सम्मेलन 2023 कहाँ पर आयोजित हुआ है? यह लखनऊ में आयोजित हुआ है। तो राज्य लोक सेवा आयोग का यह अपने उत्तर प्रदेश में कहाँ पर? लखनऊ में। अप्रैल 2023 में काशी तेलुगु संगमम 2023 कहाँ पर आयोजित हुआ है? तो यह वाराणसी में आयोजित किया गया है। अप्रैल 2023 में गंगा पुष्कराल उत्सव, गंगा पुष्कराल उत्सव, तो गंगा पुष्कराल उत्सव का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो ये भी आपका वाराणसी में। तो काशी तेलुगु संगमम हो गया और गंगा पुष्कराल उत्सव हो गया।
तेईस अप्रैल 2023 को जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जारी जल स्रोतों की गणना रिपोर्ट के अनुसार जल स्रोतों की संख्या के मामले में शीर्ष पाँच राज्यों में उत्तर प्रदेश का स्थान दूसरा है। तो जल स्रोतों की संख्या के मामले में उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा है? दूसरा स्थान। अप्रैल 2023 में जारी इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 के अनुसार देश के 18 बड़े और मध्यम आकार वाले राज्यों की रैंकिंग में उत्तर प्रदेश का स्थान अठारहवां स्थान है, जो कि अंतिम पायदान पर है। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट में अंतिम पायदान पर है, अठारहवें स्थान पर। दस अप्रैल 2023 को जारी राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक वेरी इंपॉर्टेंट है। राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2021-22 में ग्रुप वन के दस राज्यों में उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा है? पांचवें स्थान पर है राज्य दक्ष ऊर्जा दक्षता सूचकांक में। काशी विश्वनाथ कॉरिडोर की तर्ज पर नाथ, काशी विश्वनाथ कॉरिडोर की तर्ज पर नाथ, तो इसकी तर्ज पर क्या नाथ कॉरिडोर जो बनाया जाएगा, तो नाथ कहाँ बनाया जाएगा? तो नाथ कॉरिडोर होगा आपका बरेली में। उत्तर प्रदेश में कानपुर और लखनऊ के बाद अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनाए कहाँ पर जाएंगे? तो उत्तर प्रदेश में कानपुर में है, लखनऊ में है। इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनाने की जो बात हो रही है वह वाराणसी एवं गोरखपुर में। फरवरी 2023 की पत्र सूचना ब्यूरो की विज्ञप्ति के अनुसार अमृत भारत स्टेशन योजना, अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत उन्नयन आधुनिकीकरण हेतु बारह सौ पचहत्तर स्टेशनों स्टेशन चयनित किए गए हैं। चयनित स्टेशनों में उत्तर प्रदेश के चयनित स्टेशनों की संख्या एक सौ उनचास है, जो कि देश के राज्यों में सर्वाधिक संख्या है उत्तर प्रदेश की। आठ अप्रैल 2023 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पेप्सिको की फ्रेंचाइजी वरुण बेवरेजेज लिमिटेड के उत्पादन एवं बॉटलिंग प्लांट का शिलान्यास गोरखपुर में किया है। 19 मार्च 2023 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने नवनिर्मित श्री राम श्री राम नाम स्तूप एवं श्री रामलला भवन का लोकार्पण कहां पर किया है? तो यह अयोध्या में किया है। मार्च 2023 में वन वर्ल्ड टीबी समिट 2023 का आयोजन कहां पर किया गया है? तो यह वाराणसी में किया गया है। मार्च 2023 में इकहत्तरवीं अखिल भारतीय पुलिस एथलेटिक्स क्लस्टर चैंपियनशिप 2022-23 आयोजित हुई, तो यह लखनऊ में आयोजित हुई है। 12 मार्च 2023 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अंकुर उद्योग लिमिटेड के इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट का उद्घाटन कहां पर किया है? गोरखपुर में किया है।
11 मार्च 2023 को उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने शहीद कोतवाल धन सिंह गुर्जर की प्रतिमा का अनावरण कहाँ पर किया है? यह कोतवाल धन सिंह गुर्जर पुलिस प्रशिक्षण विद्यालय मेरठ में। 5 मार्च 2023 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बर्जर पेंट्स इंडिया लिमिटेड की एशिया की सबसे बड़ी मल्टी प्रोडक्ट्स पेंट फैक्ट्री का वर्चुअल माध्यम से उद्घाटन कहाँ पर किया है? तो यह संडीला औद्योगिक क्षेत्र हरदोई में। 17 फरवरी 2023 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने महाराजा खेत सिंह महाराजा खेत सिंह खंगार जूदेव की प्रतिमा का अनावरण कहाँ पर किया है? तो यह बांदा में। 14 फरवरी 2023 को केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडविया ने उत्तर प्रदेश में इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर्स लिमिटेड के यानी इफ्को के नैनो यूरिया तरल संयंत्रों का जो उद्घाटन किया है। तो इफ्को का आपको जानते हैं यूरिया का संयंत्र आपका कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश में आंवला और फूलपुर में इसका उद्घाटन किया है। आंवला कहाँ है? तो बरेली में, फूलपुर आपका प्रयागराज। बढ़ते हैं अगले पेज की ओर। फरवरी 2023 में वीरवर श्री लक्ष्मण जी की मूर्ति का अनावरण कहाँ पर किया गया? तो यह लखनऊ में किया गया है। देश में सर्वाधिक बिजली कनेक्शन वाला राज्य कौन सा है? तो देश में सर्वाधिक बिजली कनेक्शन वाला राज्य उत्तर प्रदेश है। 10वीं शताब्दी की मूर्तियां जो प्राप्त हुई वह कालिंजर दुर्ग से प्राप्त हुई हैं। उत्तर प्रदेश सरकार उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान, उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान के तहत चार विभूतियों को सम्मानित करेगी। तो इसके तहत रुपए कितना होगा? तो ग्यारह ग्यारह लाख रुपए की राशि सम्मानित किया जाएगा। उत्तर प्रदेश में खेती का सर्वे जो किया जाएगा वह कर्नाटक की तर्ज पर किया जाएगा। उत्तर प्रदेश में जी ट्वेंटी की ग्यारह बैठकों का आयोजन जो किया जाएगा तो चार शहर होंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो जी ट्वेंटी के लिए चार शहर लखनऊ, वाराणसी, आगरा और गौतम बुद्ध नगर। अगला है कि अयोध्या में ग्रीनफील्ड टाउनशिप जो बनाई जाएगी यह गुजरात के साबरमती की तर्ज पर बनाई जाएगी। गोरखपुर की मुंडेरा बाजार नगर पंचायत का नया नाम हो गया है चौरी चौरा। दिसंबर 2022 में महाकवि सी सुब्रमण्यम भारतियार ने श्री सी सुब्रमण्यम भारतियार की एक सौ इकतालीसवीं जयंती पर उनकी प्रतिमा का अनावरण कहाँ पर किया गया? यह वाराणसी में किया गया है। दिसंबर 2022 में नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने तीन हवाई अड्डों में प्रवेश हेतु डिजी यात्रा, तो डिजी यात्रा फेस रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर का शुभारंभ कहाँ पर किया? बंगलुरु, वाराणसी में, नई दिल्ली में और बंगलुरु में। तो डिजी यात्रा फेस रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर का शुभारंभ उत्तर प्रदेश में कहाँ पर हुआ है? तो यह वाराणसी में हुआ है। इसके अलावा नई दिल्ली है और बंगलुरु है। तो उत्तर प्रदेश का कौन सा? वाराणसी।
गुणवत्ता नियंत्रण सर्कल्स पर सैंतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में स्वर्ण अवार्ड किसने जीता है? तो एनटीपीसी ऊंचाहार उत्तर प्रदेश का। गुणवत्ता नियंत्रण सर्किल्स पर सैंतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में स्वर्ण पदक जीता किसने है? तो एनटीपीसी ऊंचाहार उत्तर प्रदेश का। अगला प्रश्न है कि भारत की पहली मानव रहित चार कार बनाई है। तो एमएनआईटी है मोतीलाल नेहरू राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान प्रयागराज ने भारत की पहली चार मानव रहित कार। अगला फैक्ट है कि हिमाचल प्रदेश के मनाली में स्थित माउंट फ्रेंडशिप की चोटी साइकिल से फतह कर नया रिकॉर्ड जो बनाया है यह उत्तर प्रदेश के गोरखपुरी हैं, नाम है इनका उमा सिंह। तो उमा सिंह ने हिमाचल प्रदेश की मनाली में स्थित माउंट फ्रेंडशिप की चोटी साइकिल से फतह कर नया रिकॉर्ड बनाया। तो यह उमा सिंह है गोरखपुर से। सरदार पटेल राष्ट्रीय दिव्यांग टी ट्वेंटी कप के द्वितीय संस्करण का आयोजन लखनऊ में किया गया। चार अक्टूबर 2022 को लखनऊ में भिक्षा से शिक्षा की ओर, भिक्षा से शिक्षा की ओर कार्यक्रम का आयोजन किया गया। तो यह संस्था उम्मीद है। तो संस्था उम्मीद द्वारा जो है ये चार अक्टूबर 2022 को लखनऊ में, कहाँ? लखनऊ में शिक्षा से भिक्षा की ओर कार्यक्रम का आयोजन किया गया। अक्टूबर 2022 में इंटरनेशनल हॉरर रिच लिस्ट में उत्तर प्रदेश के 25 रईसों की लिस्ट में पहली बार शामिल किया गया है। तो अलख पांडे को पहली बार शामिल किया गया है, जो कि फिजिक्स वाला है प्रयागराज से। तो यह 25 रईसों की लिस्ट में शामिल हो गए। उत्तर प्रदेश में नंदी अभ्यारण्य जो बनाया जाएगा यह कहाँ पर होगा? तो मुरादाबाद में होगा नंदी अभ्यारण्य। तो नंदी अभ्यारण्य कहाँ होगा दोस्त? मुरादाबाद में। वर्तमान में उत्तर प्रदेश देश में बाजरा के उत्पादन में किस नंबर पर है? तो बाजरा के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का स्थान दूसरा है। उत्तर प्रदेश में तीन हजार करोड़ रुपए की लागत से अपैरल पार्क का जो स्थापना की जाएगी ये कहाँ पर होगा? तो ये अपैरल पार्क होगा नोएडा में। उत्तर भारत का सबसे बड़ा माल लुलु माल कहाँ पर बनाया गया है? लखनऊ में। ठीक है, कहाँ पर है लुलु माल? लखनऊ में, वही इकाना स्टेडियम के पास, जिसका नाम क्या है? भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी। सितंबर 2022 में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने योग एवं प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र छेमवान, तो छेमवान का उद्घाटन कहाँ पर किया? तो यह बंगलुरु कर्नाटका में। अगस्त 2022 में मुख्यमंत्री ने छात्र छात्राओं को टैबलेट पीसी एवं स्मार्टफोन वितरित किए। तो मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना एवं स्वामी विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना के तहत।
वर्ष 2023-24 में गेहूं की खरीद हेतु गेहूं का जो एमएसपी है, गेहूं का जो समर्थन मूल्य निर्धारित किया गया है वह कितना है? तो दो हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल है। इक्कीस सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल है गेहूं का एमएसपी। प्रदेश में सक्रिय क्षय रोगी खोज, सक्रिय क्षय रोगी खोज अभियान जो आयोजित हुआ यह 20 फरवरी से लेकर के 5 मार्च 2023 तक। तो सक्रिय क्षय रोगी खोज अभियान कब से कब तक रहा है? तो 20 फरवरी से लेकर के 5 मार्च 2023 तक। प्रदेश में फाइलेरिया प्रभावित जिलों में लिम्फेटिक फाइलेरिया उन्मूलन हेतु MDA that is mass drug administration अभियान जो आयोजित किया गया, ये भी फरवरी से मार्च 2023 में आयोजित किया गया। तो सक्रिय क्षय रोगी खोज अभियान 20 फरवरी से 5 मार्च, फाइलेरिया प्रभावित जो जिले लिम्फेटिक फाइलेरिया उन्मूलन के हेतु जो है एमडीए यानी मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन अभियान जो आयोजित हुआ, ये फरवरी मार्च 2023 में आयोजित हुआ। 19 से 23 जनवरी, 19 जनवरी से 23 जनवरी 2023 तक सिल्क एक्सपो अभियान जो आयोजित हुआ वह पर्यटन भवन गोमती नगर लखनऊ में। 17 से 19 नवंबर 2022 के मध्य भारतीय मुद्रा परिषद के 104वें वार्षिक सम्मेलन एवं मुद्रा मेला का आयोजन अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध शोध संस्थान समासागर, अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध शोध संस्थान सभागार लखनऊ में आयोजित हुआ है। तो भारतीय मुद्रा परिषद के 104वां वार्षिक सम्मेलन एवं मुद्रा मेला का आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो यह लखनऊ में। उत्तर प्रदेश का पहला कार्बन फ्री जोन होगा, इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश का पहला कार्बन फ्री जोन, पहला कार्बन फ्री जोन है काशी विश्वनाथ धाम। उत्तर प्रदेश के विधायकों के लिए स्थानीय क्षेत्र विकास कोष को प्रति वर्ष तीन करोड़ रुपए से बढ़ाकर अब लो भैया पाँच करोड़ रुपए कर दिया गया। तो विधायकों के लिए स्थानीय क्षेत्र विकास कोष को अब एक वर्ष में तीन करोड़ की जगह लो भैया दो करोड़ और एक्स्ट्रा पाँच करोड़ रुपए। देश का पहला फ्लोटिंग स्विमिंग पूल जो बनाया जाएगा, देश का पहला फ्लोटिंग स्विमिंग पूल जो बनाया जाएगा यह होगा उत्तर प्रदेश में, और वह घाट होगा नमो घाट, वाराणसी स्थित खिड़किया नमो घाट पर यह होगा। तो देश का पहला फ्लोटिंग स्विमिंग पूल बनाया जाएगा कहाँ? वाराणसी में। तो इस तरह आपने वन लाइनर फैक्ट पूरा का पूरा कंप्लीट कर लिया। अगला करंट अफेयर में कार्यक्रम परियोजना अभियान समझौते दिए हैं, जो टॉपिक वाइज दिए गए हैं, तो अगले लेक्चर में आप देखेंगे। तो वन लाइनर फैक्ट आपने पूरा का पूरा कंप्लीट कर लिया। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। आप चैनल पर नए हैं दोस्तों सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। Thanks for watching.